अध्याय आठ, नाम मार्ग, अर्थात सुरत शब्द योग। शब्द की ध्वनि और शब्द के प्रकाश का अनुभव अंतर में केवल आत्मा ही कर सकती है। आत्मा की दो शक्तियाँ हैं, सुरत और निरत। साधारण भाषा में सुरत का अर्थ है होश, ध्यान, ख्याल या तवज्जो। संतों ने आत्मा की सुनने की शक्ति को सुरत और देखने की शक्ति को निरत कहा है। सुरत अंतर में शब्द की ध्वनि सुनती है और निरत अंतर में शब्द का प्रकाश देखती है। इस ध्वनि और प्रकाश की सहायता से आत्मा आंतरिक रूहानी सफ़र तय करके निज घर वापस पहुँच जाती है। इसीलिए पूर्ण संतों ने नाम की इस अंतर्मुखी साधना को नाम मार्ग, शब्द मार्ग, सुरत शब्द मार्ग या सुरत शब्द योग का नाम दिया है। सुरत से भाव आत्मा या आत्मा की सुनने की शक्ति से है और योग का अर्थ है जोड़ना। सुरत को शब्द से जोड़कर परमात्मा में समा जाना ही सच्चा सुरत शब्द योग है। गुरु रामदास जी का कथन है, हर आपे सबद सुरत तुन आपे। आत्मा और परमात्मा दोनों शब्द रूप हैं। इसी कारण सुरत और शब्द दोनों में अंश अंशी का स्वाभाविक आकर्षण है। जीवात्मा माया के आवरणों के कारण शब्द को देख नहीं सकती और न सुन सकती है, परंतु पूर्ण संतों की बताई युक्ति के अनुसार सुरत को शरीर के नौ द्वारों में से समेटकर आँखों के पीछे एकाग्र करने से अपने आप इसका मिलाप शब्द से हो जाता है और निज घर की ओर इसका सफ़र शुरू हो जाता है। डॉक्टर बलबीर सिंह जी कहते हैं, वह अंतर्यामी प्रभु शरीर के अंदर बैठा है, वह दृष्टि से परे रहता है, परंतु सुरत वाला व्यक्ति उसे अंदर की आँखों से प्रत्यक्ष देख सकता है। सुरत वाला मनुष्य निर्गुण उपासक है। वह अपनी सुरत की प्रेम भरी रंगत से निराकार को साकार कर देता है। उसकी सुरत उस चुंबकीय सुई यानी मैग्नेटिक नीडल की भांति काम करती है, जो अपने धुरे पर टंगी हुई भी ध्रुव तारे की ओर उन्मुख यानी मुँह किए रहती है।
यह नाम निरंजन है, जो सुरत में चुंबक जैसी चेष्टा पैदा करता है। नाम निरंजन ही शब्द ब्रह्म है। शब्द एक अनुभव का विषय है। इसका पूरा रस जो वृत्ति अंदर ले सकती है, सुरत है। सुरत ही शब्द की हस्ती को, शब्द के सगुण वजूद को, शब्द की अनहद व्यापकता को, शब्द की निरंतरता को महसूस करती है। शब्द की अशब्दता को भी सुरत ही अनुभव करती है। आप आगे लिखते हैं कि सुरत और शब्द में जो संबंध है, वह व्यक्तिगत रिश्ता है। वह ऐसा है जैसा दो हस्तियों में स्नेह होता है। शब्द में व्यक्तित्व है, अपना निजीपन है। वह गुरु का रूप है, वह गुरु है। सुरत जीव है, दोनों का स्नेह है, संबंध है। यह व्यक्तिगत स्तर पर निजी रिश्तेदारी है। यही निजी प्रेम शब्द सुरत संयोग है। आदि ग्रंथ में आता है, प्रीत प्रेम तन खच रहया, बीच ना राई होत। चरण कमल मन बेद्यो, बूझन सुरत संजोग। प्रत्यक्ष है कि उस परमेश्वर के शब्द स्वरूपी अस्तित्व का अनुभव शरीर या इंद्रियों को नहीं, अंतर में सुरत को करना है। इसीलिए आपने गुरु साहिबान के उपदेश को सुरत का संन्यास कहा है, जिसमें जप तप, पूजा पाठ, तीर्थ व्रत, कर्मकांड, प्राणायाम और हठ योग की कठिन, भयानक और बनावटी क्रियाओं के स्थान पर संसार और शरीर की ओर से उपराम हुई सुरत को अंदर शब्द से जोड़ा जाता है। गुरु नानक साहिब फरमाते हैं, खटमट देही मन बैरागी, सुरत सबद तुन अंतर जागी, वाजय अनहद मेरा मन लीना, गुरबचनी सचनाम पतीना। छह चक्रों वाली देह में जब मन बैरागी हो जाता है, अर्थात यह शरीर के नौ द्वार खाली करके आँखों के पीछे एकाग्र हो जाता है तो अंदर सुरत का शब्द की ध्वनि से मिलाप हो जाता है। इससे मन निश्चल होकर सच्चे नाम में लीन हो जाता है और आत्मा तथा परमात्मा मिल जाते हैं। हुजूर स्वामी जी महाराज फरमाते हैं, सुरत सुन बातरी तेरा धनी बसे आकाश, तजो संग जार री तू देख पिया प्रकाश, चलो गुरु की लार री तू पावे अजर निवास, गहो सरन कोई साधरी जो मिले शब्द घर बास।
तन पिंजरा यह काल का, क्यों करें पराई आस? दस इंद्री के भोग की तेरे पड़ी गले में फांस। नौ द्वारन में बंध रही, अब चैन नहीं एक श्वास। दसवीं खिड़की खोल री, कर परम बिलास। सतगुरु पूरे कह रहे, तू मान बचन विश्वास। राधा स्वामी नाम भज, होए करम सब नाश। आप कहते हैं कि नाशवान मृत्युलोक और पंचभौतिक शरीर में कैद जीवात्मा का सच्चा पति वह परमात्मा सचखंड में रहता है। जब तक जीवात्मा रूपी स्त्री परमात्मा रूपी पति से मिलाप नहीं करती, यह दुखों से मुक्त नहीं हो सकती। यदि यह पूर्ण संतों के उपदेशानुसार संसार और शरीर के नौ द्वारों की ओर से पलटकर अंदर शब्द से मिलाप कर ले तो इसे अपने प्रियतम का प्रकाश दिखाई देने लगेगा। और यह मन, माया और काल के बंधनों से छुटकारा प्राप्त करके सदा के लिए प्रियतम के आनंदमय देश में वापस लौट जाएगी। योग एवं सुरत शब्द योग। गुरु नानक साहब कहते हैं, गुरमुख जोग सबद आत्म चीनै, हृदय एक मुरारी, मनुआ अस्थिर सबदे राता, एहा करनी सारी। संतों का सच्चा योग सुरत को अंतर में शब्द से जोड़ना है, जिससे मन निश्चल और आत्मा निर्मल हो जाती है। आप दृढ़ता से कहते हैं कि यही साधन संपूर्ण रूहानी करनी का सार है। आप संकेत करते हैं, ना मन चले, ना पौन उड़ावे, जोगी सबद अनाहद वावे। पंच सबद चुणकार निरालम प्रभ आपे वाए सुनाया। सच्चा योग बाहर सिंगी, मुरली, बीन, घंटा, मृदंग आदि सुनने में नहीं, अंतर में शब्द की पाँच सूक्ष्म ध्वनियाँ पकड़ने में है, जो वह प्रभु रूपी योगी स्वयं पैदा कर रहा है। भाई गुरदास जी का कथन है, गुरमुख सुनना सुरत कर पंच सबद गुर सबद अलापै। और साध संगत संसार विच सबद सुरत लिव सहज बिलासी। शब्द की पाँच ध्वनियों को पकड़ना और उन्हें सुरत द्वारा अपने अंतर में सुनना ही सच्ची गुरुमत है। आप कहते हैं, शास्त्र वेद पुराण सब सुन सुन आखण आख सुनावै। राग नाद संगीत लख अनहद तुन सुन सुन गुण गावै। और अनहद नाद समसर नाद बाद कौन, श्री गुरु सुनावै जाही सोई लिव लावई।
और अनहद नाद बिस्माद रुनचुन सुन, निज्जर चरण बरखा अमृत जल है। आप जोरदार शब्दों में कहते हैं कि बाहर के लाखों राग नाद और धर्म ग्रंथों में वर्णित लाखों शब्द भी पूर्ण गुरु की मति के अनुसार सुरत द्वारा अंतर में सुने जाने वाले अनहद नाद का मुकाबला नहीं कर सकते। बाहरी रागनाद इंद्रियों के विषय हैं, परंतु आंतरिक सच्चा अनहद नाद आत्मा के अनुभव का विषय है। यह अनहद नाद ही सहज योग, सहज ज्ञान और सहज आनंद का सच्चा स्रोत है। गुरु अमरदास जी योगियों को समझाते हैं, ऐसी किंगरी वजाए जोगी, जित किंगरी अनहद वाजै, हर स्यो रह लिवलाए। इत किंगरी ध्यान ना लागै जोगी, ना सच पल्लै पाए। इत किंगरी सांत ना आवै जोगी, अभिमान ना विचों जाए। बाहरी किंगरी से मन शांत नहीं होता है, ना अभिमान दूर हो सकता है और ना ही ध्यान परमात्मा के चरण कमलों में लीन हो सकता है। इसके विपरीत अनहद शब्द की किंगरी सुनने से मन वश में आ जाता है और वृत्ति सहज ही प्रभु के चरणों में लीन हो जाती है। गुरु नानक साहब कहते हैं, कट कट वाजै किंगरी, अन दिन सबद सुबाए, विरले को सोजी पई, गुरमुख मन समझाए। अनहद शब्द की यह निरंतर बज रही किंगरी हर घट में धुनकारें दे रही है, परंतु कोई विरले गुरमुख ही मन को वश में करके अंतर में इस किंगरी को सुनते हैं। गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, चार पुकारै ना तू मानै, खट भी एका बात वखानै, दस अस्टी मिल एको कहया, ता भी जोगी भेद ना लहया। किंकरी अनूप वाजै, जोगिया मतवारो रे। आप कहते हैं कि हे मतवाले योगी, चार वेद, छह दर्शन और अठारह पुराण सभी परमात्मा के शब्द या नाम से लिव लगाने का उपदेश देते हैं, परंतु तू शब्द यानी नाम की सच्ची किंगरी की ओर से मुँह मोड़कर बाहरी झूठी किंगरी को सुनने में लगा हुआ है। गुरु गोबिंद सिंह जी बहुत सुंदर ढंग से समझाते हैं, रे मन एह बिद जोग कमाओ, सिंगी साच अकपट कंठला ध्यान विभूत चढ़ाओ। ताती गहो आतम बस कर की पिछा नाम अदारंग। बाजे परम तार तत हरि को उपजै राग रसारंग। उगटै तान तरंग रंग अति ज्ञान गीत बंदानंग। चक चक रहे देव दानव मुनि छक छक ब्योम बिवानंग। आत्म उपदेश पेस संजम को जाप सो अजपा जापे। सदा रहे कंचन सी काया, काल ना कबहू व्यापे। आप उपदेश देते हैं कि सच्चा योग धारण करने के लिए घर बार का त्याग करने की, बाहरी सिंगी बजाने, गले में माला डालने और शरीर पर भभूत रमाने की आवश्यकता नहीं। प्रत्येक शरीर के अंदर परमात्मा के शब्द की सच्ची सिंगी बज रही है, जिसे ध्यान यानी सुरत द्वारा अंदर सुनना चाहिए। सुरत को पूरी तरह एकाग्र करके वृत्ति को अंदर शब्द की तार यानी ताती में लीन करने से अंतर में नाम का वह अमूल्य पदार्थ मिल जाता है कि बाहर से किसी प्रकार की भिक्षा मांगने की आवश्यकता नहीं रहती। आप कहते हैं कि शब्द की यह सिंगी, तंती या परम तार ऐसे अद्भुत रस भरे राग यानी राग रसारंग की जननी है, जो परमात्मा का निज रूप यानी तत्हरि को है। इस परम तार में से उपज रही रंग बिरंगी प्रकाश की ध्वनियाँ संसार के सबसे श्रेष्ठ और फलदायक ज्ञान का स्रोत है। आपके अनुसार शब्द यानी नाम की ध्वनि ही वह अजपा जाप है, जिससे सच्चे आत्मिक ज्ञान, सच्चे संयम और सच्चे योग की प्राप्ति होती है और जीव जन्म मरण के बंधन तोड़कर अमर जीवन का अधिकारी बन जाता है। आप संकेत करते हैं कि ऋषि मुनि, देवता, दानव और आकाश लोक सब इस शब्द के सहारे स्थित हैं। इसलिए शब्द में सुरत को जोड़ना ही सच्चा योग है। पहले बताए गए प्रसंग में आपने शब्द की रसमयी और आनंदमयी ध्वनि में ध्यान लगाने को सच्चा योग कहा है। तो आगे कहे गए प्रसंग में शब्द की निर्मल ज्योति में सुरत लीन करने को आत्मा की शुद्धि का सच्चा साधन स्वीकार किया है।
जागत जोत जपै निस बासुर, इक बिना मन नैक न आणै। पूरन प्रेम प्रतीत सजै व्रत, गौर मड़ी मत भूल ना मानै। तीरथ दान दया तप संजम, एक बिना नहीं एक पछानै। पूरन जोत जगै घट में, तब खालस ताही न खालस जानै। आप फरमाते हैं कि शब्द या नाम की ज्योति माया की हर प्रकार की मैल से अप्रभावित है। आत्मा को इस ज्योति में जोड़ने से जीव की मन माया, कर्मों और संस्कारों की सारी मैल धुल जाती है और वह पूरी तरह शुद्ध, निर्मल पुरुष बन जाता है। ऐसा खालसा या निर्मल प्राणी इस ज्योति से जुड़ने के अभ्यास के अतिरिक्त जब तप, पूजा पाठ, तीर्थ व्रत, किसी प्रकार के कर्मकांड और समाधि शमशान आदि की पूजा को स्वीकार नहीं करता, उसकी पूर्ण प्रीति और प्रतीति का आधार केवल शब्द की साक्षात प्रकाशमान ज्योति होता है और वह दिन रात अपना ध्यान अंतर में इस ज्योति से जोड़ता है। भाई गुरदास जी का कथन है, गुरसिक्खी दा सिखना सबद सुरत सत्संगत सिख है। शब्द सच्चा गुरु है और सुरत सच्ची सेविका है। इसलिए सुरत को अनहद शब्द में लीन करना सच्ची गुरु सिक्खी है। इसी प्रकार शब्द भी सत्य है और सुरत भी सत्य है। अतः सुरत का शब्द से मिलना ही सच्चा सत्संग है। पूर्ण संतों ने दो प्रकार का सत्संग माना है। परमात्मा रूपी सत्य में समाकर सत्य का रूप हो चुके पूर्ण पुरुष की संगति को बाहरी सत्संग और आत्मा द्वारा अंतर में शब्द की ध्वनि सुनने और शब्द का प्रकाश देखने को अंतर्मुखी सत्संग कहा गया है। यहाँ भाई गुरदास जी सुरत शब्द के मेल रूपी आंतरिक सत्संग की ओर संकेत कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त योगी जन घर बार के त्याग और हठ कर्मों के द्वारा बलपूर्वक मन को वश में करने का प्रयत्न करते हैं, जबकि यह ढंग कारगर नहीं है। यदि नदी पर बाँध लगा दें तो किसी समय भी पानी किनारों के ऊपर से बह सकता है या बाँध तोड़कर तबाही कर सकता है।
परंतु यदि नदी पर बाँध लगाकर इसमें से नहर निकाल दें या पानी का रुख दूसरी ओर मोड़ दें तो बाँध भी बचा रहता है और हम पानी को भी बिजली उत्पन्न करने और खेतीबाड़ी के लिए प्रयोग कर सकते हैं। इस प्रकार हठ कर्मों द्वारा मन को बलपूर्वक वश में करने के बजाय यदि इसे आँखों के पीछे लाकर इसका रुख बाहरी भोगों के स्थान पर अंदर शब्द का रस पीने की ओर मोड़ दें तो मन सदा के लिए वश में आ जाता है। गुरु नानक साहब उपदेश करते हैं, जैसे जल में कमल निरालम, मुर्गाई न साणे, सुरत सबद पव सागर तरिए, नानक नाम वखाणे। आप कहते हैं कि जिस प्रकार कमल पानी में रहकर भी पानी से अलिप्त रहता है, या मुर्गाबी पानी में रहती है, परंतु इसके पंख पानी में नहीं भीगते। उसी प्रकार मनुष्य संसार में रहता हुआ भी अपनी आत्मा को अंतर में शब्द में लीन करके सहज ही भव सागर से पार हो सकता है। गुरु अर्जुन देव जी उपदेश करते हैं, राम नाम मन बेद्या, अवर की करी विचार, सबद सुरत सुख ऊपजै, प्रभ रातो सुख सार। आप उपदेश करते हैं कि मन को वश में करने और परमेश्वर की प्राप्ति के सच्चे सुख को पाने का एकमात्र साधन राम नाम की कमाई या सुरत शब्द का अभ्यास है। सच्ची शांति की प्राप्ति के लिए किसी दूसरे ढंग के बारे में सोचने की गुंजाइश ही नहीं है। गुरु अर्जुन देव जी उपदेश करते हैं, जी जंत सगले तै मोहे, बिना संता किने न लाखी। नानक दास हर कीर्तन राता, सबद सुरत सच साखी। आप कहते हैं कि संसार के सब जीव परमात्मा से जुड़ना चाहते हैं, परंतु इसमें सफल वही होते हैं जो पूर्ण संतों की शिक्षा के अनुसार सुरत को अंतर में शब्द से जोड़ते हैं। एकमात्र सच्चा मार्ग, सुरत शब्द योग। पूर्ण संत समझाते हैं कि नाम यानी सुरत शब्द का मार्ग सबसे प्राचीन है। यह धर्म सनातन है। सुरत को शब्द से जोड़ने का मार्ग स्वयं प्रभु ने हर इंसान के अंदर रचा है।
यह न किसी विशेष समय अस्तित्व में आया है, न किसी विशेष मनुष्य, संत महात्मा, गुरु पीर, वली पैगंबर या अवतार आदि का बनाया हुआ है। इसका न किसी विशेष धर्म, देश, कौम या नस्ल से संबंध है और न ही इसका जाति पांति, रंग रूप, आयु बुद्धि, धनी निर्धन से कोई रिश्ता है। यह एक अनादि, अटल और सर्वमान्य मार्ग है। जो व्यक्ति आज तक किसी भी समय और किसी भी स्थान पर परमात्मा से मिलाप करने के योग्य बना है, वह सुरत को अंतर में शब्द से जोड़कर ही बना है। भविष्य में भी जो कोई जब कभी जहाँ कहीं ऐसा करने में सफल होगा, सुरत शब्द की कमाई द्वारा ही होगा। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, गुरमुख जाता करम विदाता, जुग चारे गुर सबद पछाता। गुरमुख मरै न जन्मै गुरमुख गुरमुख सबद समाहा है। गुरमुख नाम सबद सालाहे, अगम अगोचर वे परवाहे। एक नाम जुग चार उदारे, सबदे नाम विसाहा है। आप कहते हैं कि गुरुमुखों से प्राप्त होने वाला नाम यानी शब्द ही अनादिकाल से सारे संसार का एकमात्र मुक्ति मार्ग है। गुरु नानक साहब ने अपने एक पद में संकेत दिया है। आपे सतगुर सबद बिचारे, दूजे पाए दैत संगारे, गुरमुख साच पगत निस्तारे। और बिन गुर गरब ना मेटिया जाए, गुरमत धर्म तीरज हर नाए। आप इस शब्द को विस्तार से समझाते हैं कि ब्रह्मा, राजा बलि, रावण, हरीशचंद्र, महिषासुर, जरासंध, दुर्योधन, जन्मेजय, कंस आदि सुरत को शब्द या नाम से जोड़ने के मार्ग से अनजान होने के कारण हौमे में फंसकर अधोगति को प्राप्त हुए। इसके विपरीत जिन गुरुमुखों को सच्चे शब्द यानी नाम का ज्ञान हो गया, वे परमात्मा की सच्ची भक्ति में लगकर भवसागर से पार हो गए। ब्रह्म गर्भ किया नहीं जान्या।
गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, ठाकुर ऐसो नाम तुम्हारो, सगल सृष्ट को तणी कही जय, जन को अंग निरारो। साध संग नानक बुध पाई, हर कीर्तन आधारो। नाम देओ त्रिलोचन कबीर दासरो, मुकत पयो चमयारो। आप कहते हैं कि आत्मा को परमात्मा के नाम से जोड़ने की महिमा अपार है। नाम को अंदर धारण करने वाले भक्त सबसे ऊँचे और न्यारे हैं। वे सारी सृष्टि के स्वामी हैं। आप फरमाते हैं कि संत नामदेव, भक्त त्रिलोचन, कबीर साहब और रविदास जी जैसे महात्मा नाम की अंतर्मुखी आराधना द्वारा ही परम पद को प्राप्त हुए। गुरु नानक साहब प्रभाती राग के शब्द बारह मह रावल खप जावे में योगियों, बैरागियों और ब्राह्मणों के अनेक प्रकार के कर्मों का वर्णन करते हुए कहते हैं, सगल उद्यम मह उद्यम पला, हर का नाम जपो जीय सदा। कि सबसे निर्मल आचरण शब्द की कमाई है और हर प्रकार के कर्म, जप, तप, तीर्थ, व्रत, स्वच्छता, संयम आदि का फल शब्द की कमाई में सम्मिलित है। इससे काल का भय दूर हो जाता है, आवागमन के दुखों का नाश हो जाता है और सच्चे प्रभु में समाने की सच्ची प्रतिष्ठा प्राप्त होती है। आदि ग्रंथ में आप फरमाते हैं, सबद मिले से सूचाचारी साची दरगह माने, अन दिन नाम रतन लिव लागे, जुग जुग साच समाने। सगले करम धर्म सुच संजम, जप तप तीरथ सबद वसे, नानक सतगुर मिलै मिलाया, दूख पराछत काल नसे। गुरु अर्जुन साहब सुखमनी में फरमाते हैं, सगले करम धर्म जुग सोदे, बिन नावे ए मन न प्रबोधे। कहो नानक जो साध संग पाया, बूझी तृष्णा महासीत लाया। आप कहते हैं कि हम हर युग के हर कर्म और धर्म को अच्छी तरह आजमा कर इस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं कि नाम की औषधि के बिना मन वश में नहीं आ सकता, तृष्णा का नाश नहीं हो सकता और परमात्मा से मिलाप नहीं हो सकता। कबीर साहब कहते हैं, जोगी जति तपी संन्यासी बहु तीरथ प्रमना, लुंजित मुंजित मोन जटातर अंत तौ मरना। ताते सेवियले रामना, रसना राम नाम हित जाकै कहा करे जमना।
आप कहते हैं कि जपी तपी, योगी और संन्यासी कभी जन्म मरण के बंधनों से मुक्त नहीं हो सकते। केवल राम नाम के सिमरन से ही यमदूतों से छुटकारा मिल सकता है। पलटू साहिब के वचन हैं, जप तप तीरथ बरत है, जोगी जोग अचार, पलटू नाम भजे बिना को न उतरै पार। और पलटू जप तप के किहे, सरै न एक काज, भव सागर के तरन को सतगुरु नाम जहाज़। आदि ग्रंथ में आता है कि गुरु नानक साहेब नाम निरंजन का रूप थे, जिन्होंने स्वयं प्रेम पूर्वक नाम की साधना की और सुरत शब्द की कमाई की युक्ति गुरु अंगद साहिब को सिखाई। उन्होंने परम पद प्राप्त किया और सुरत शब्द की सच्ची विधि प्रचलित की। नानक नाम निरंजन जान्यो, कीनी पगति प्रेम लिवलाई। ताते अंगद अंग संग पयो सायर, तिन सबद सुरत की नींव रखाई। कबीर साहब के अनुसार, कबीर आधी साखी यह कोटि ग्रंथ कर जान, नाम सत जग झूठ है सुरत सबद पहचान। करोड़ों ग्रंथों और शास्त्रों का सार इस एक कथन में आ जाता है कि जगत नाशवान है, नाम अविनाशी है, तथा सुरत को अंतर में शब्द के साथ जोड़कर अपनी पहचान द्वारा परमात्मा की पहचान करनी चाहिए। हुजूर स्वामी जी महाराज भी यही उपदेश करते हैं। सुरत खेच चढ़ावो गगनी, धुन शब्द सुनो यह करनी। मन चंचल थिर ना रहावे, चित्त निर्मल कस होए आवे। सुरत शब्द कमाई करना, सब जतन दूर अब धरना। निश्चय दृढ़ इस पर धरना, आलस कर कभी ना फिरना। यह सार सार सब गाया, संतन मत भाख सुनाया। राधा स्वामी भेद लखाया, सुन मान सार समझाया। आप फरमाते हैं कि मन में दृढ़ निश्चय कर लेना चाहिए कि मन को निश्चल करने की एक ही सही युक्ति सूरत द्वारा शब्द की कमाई है।
आप सावधान करते हैं कि जो भी पारमार्थिक लाभ होता है, सुरत शब्द की अंतर्मुखी साधना द्वारा होता है। सुरत शब्द की साधना हर प्रकार की आध्यात्मिक करनी का सार है। इसलिए आशंका और आलस्य त्याग कर एक मन, एक चित्त होकर सुरत को अंतर में शब्द में लीन करके रूहानी सफ़र तय करने का प्रयत्न करना चाहिए। आप आगे कहते हैं कि सब पूर्ण संतों ने सुरत शब्द के इस अंतर्मुखी अभ्यास को ही राधा स्वामी यानी परमात्मा की प्राप्ति का सच्चा मार्ग स्वीकार किया है। और मैं भी निजी अनुभव के बल पर संतों के सुरत शब्द के मार्ग को ही रूहानी उन्नति का एक सही साधन मानता हूँ। आपने राधा स्वामी शब्द की व्याख्या करते हुए लिखा है कि राधा का अर्थ आदि सुरत या आत्मा और स्वामी का अर्थ अनादि शब्द जो परमात्मा का रूप है। सुरत का शब्द में समाना ही राधा का स्वामी पद को प्राप्त करना है और यही सच्चा सुरत शब्द योग है। राधा आदि सुरत का नाम, स्वामी आदि शब्द निज धाम। सुरत शब्द और राधा स्वामी दोनों नाम एक कर जानी। गुरु अमरदास जी कहते हैं, करम होवै सतगुरु मिलाए, सेवा सुरत सबद चितलाए। आप फरमाते हैं कि जिन पर परमपिता परमात्मा अपने साथ मिलाप की दया करना चाहता है, उन्हें गुरुमुखों के माध्यम से सुरत को शब्द से जोड़ने की युक्ति सिखा देता है, जिससे उनके मोह के बंधन ढीले पड़ जाते हैं और उनके अंदर परमात्मा का सच्चा प्रेम उत्पन्न हो जाता है। गुरु नानक साहिब की वाणी है, मुकत पई बंदन गुरु खोले, सबद सुरत पत पाई, नानक राम नाम रिद अंतर गुरमुख मेल मिलाई। ऐसे सौभाग्यशाली प्राणी अंतर में नाम की ध्वनि से जुड़कर परमात्मा में समा जाते हैं और सदा के लिए आवागमन के बंधनों से मुक्त हो जाते हैं। गुरु साहब कहते हैं, सबद सुरत बिन आवै जावै, पत खोई आवत जाता है। और साकत नर सबद सुरत क्यों पाइये, सबद सुरत बिन आइये जाइये। नानक गुरमुख मुकत परायण हर पूरै भाग मिलाया।
आप उपदेश करते हैं कि गुरुमुख लोग तो सुरत को अंतर में शब्द से जोड़कर स्थायी मुक्ति प्राप्त कर लेते हैं, परंतु सुरत शब्द के मार्ग से दूर रहने वाले मनमुख सदा आवागमन के दुखदायी चक्र से बंधे रहते हैं।